अज हम यह वाला डिजाइन बनाएंगे इस डिजाइन को बनाने के लिए हम इस धागे के साथ यह 2.0 mm का क्रोश्य इस्तेमाल करेंगे इस डिजाइन को बनाने के लिए सबसे पहले हम ऐसे एक स्लिप नॉट बनाएंगे ये अब हम आठ चेन बनाएंगे एक दो तील चार पाच छे साथ आठ और इसको हम पहली वाली चेन में सिया से जोड़ देंगे तीन चेन एक दो तीन और ये जो बीच का सरकल है हमारा इसके अंदर से हम एक बार दो बार तीन बार और ये चार। ऐसी हमारे पांच पंदे बन गए उन पहले एक साथ गटा दिया तीन चेन फिर से ऐसी बनाएंगे एक बार दो बार तीन बार चार। और ये हमारे फिर से पांच हो गए इसे हमने एक साथ बन करती हैं। तीन चेन इसी तरीके से इसमें हमें आठ बार बनाने के बाद ये डिजाइन हमारा ऐसा दिख रहे हैं। ये तीन चेन और अब ये जो हमारा ये वाली पहली चेन है इसके अंदर हम से जोग देंगे। डिजाइन हमें अंदर से बनाना है एक बार हम अंदर आ गए तीन चेन और जैसी ये डिजाइन हमने बना है ऐसी बनाएंगे। एक बार दो और ये तीन ये चार ये फिर से हमारे पाच फंदे हो गए उनको हमने घटा दिया तीन जैन फिर से हम पाच बनाएंगे इसमें। एक बार दो बार तीन बार और ये चार बार ये हमारे फिर से पाच हो गए इसको हमने एक साथ बन कर दिया तीन चेन और ये जो हमारा अगले वाला गए पैजा लिए ये इसके हंदर हमने ऐसे बिना पन देखे इसको वाशे जोर दिया फिर से तीन चेन और जो ये अगले वाली जाली है इसमें से हम फिर से एक बार दो बार तीन बार और ये चार बार ये हमारे पाच हो गए इसको हमने बन कर दिया तीन चेन, फिर से इसी वाली ही से एक बार, दो बार, तीन बार, और ये चार बार, पाज होगे, इस पॉमने फिर से इसे बंद करते हैं, ये ऐसा डिजाइन हमारा पूरे सरकल पे बनेगा, जो दूसरा राउंड कम्प्रीट करने के बाद हमारा डिजाइन अब ऐसे लिए ये तीन चेन बनाईए हैं हमने, और पहले की तरह यहां फिलाक्रीज को जोड़े हैं, फिर हम एक बार अंदर आगें ऐसे, और इसी के उपर दोबारा बनाएंगे, एक, दुने, तीन, तीन, तीन चेन, एक बार, दो बार, तीन बार, और ये, चाल, इनको कटा दिया, तीन चेन, फिर से इसी में से बनाएंगे, एक बार, दो बार, तीन, और ये, चाल, फिर से इनको बंद कर दिया, तीन चेन, और जो ये हमने बनाया है, ये बली जाली, इसके अंदर हम इसको जोड़ेंगे, इस तरीके से, ऐसे, तीन चेन के साथ, पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, इस बली चेन में जोड़तेंगे, ऐसे, और फिर से तीन चेन, एक, दो, तीन, और ये बीच में से, जैसे नीचे डिजाइन बनाया है, वैसे ही हम, इसे बनाएंगे, तीन, और ये, चार, पांच बन दे होगे हमारे, इनको बन कर दिया, तीन चेन, फिर से इसे ये से बनाएंगे, एक बार, दो बार, तीन बार, और ये, चार बार, ये हम ऐसे बन कर दिया है, अब हमारा डिजाइन, इसके उपर ये, तीन चेन, पहली जाली में जोड़ दिया, पांच चेन, दूसरी जाली में जोड़ दिया, तीन चेन के साथ, इस वले बीच वले डिजाइन पे आवे, और हम इसी तरीके से ये पूरा राउंड कम्प्रीट करेंगे, ये राउंड पूरा कहने के बाद हमार इसे पहले की तरह ऐसे जोड़ देंगे इस वली चेन ही एक बार अंदर आए और इसके उपर कुछ से हम ऐसे बनाएंगे टीन चेन एक बार दुले बार तीन दार और एक चार बार यह आरे पांच ओड़े थे बटा दिया एक दू तीन चेन फिर सेसी में से एक बार दुले बार तीन दार और एक चार बार पांच हो गए है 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 इसे हम एक बंद कर रहे है अब हम तीन चेन बनाएंगे और यह जो है यह जाली इसके उपर से हम एक डवल क्रोशिय बनाएंगे ऐसे हैं यह जो हमारी जाली है इसमें से हम छे डबल क्रोशी बनाएंगे एक दो टेन चार पाश चे यह हमने यह पर जोड दिया वीच में हमने 6 डबल क्रोशिया बनाएं और इसके उपर हमें एक आइसे डवल पूर्शिया बना दिया ऐसे तीन चेंग एक दो तीन चेंग और वापिस हम इस में डिजाइंग में आ गए अपने एक बार दो बार तीन बार और दे चार उसे हमें बन कर दिया तीन चेंग फिर से इसी में एक बार दो बार तीन बार और दे चार यह डिजाइन हमारा ऐसे बनेगा और अब हमें यह इसी तरीके से पूरा यहां तक कंप्लेट यह रहूं पूरा उने के बाद हमारा डिजाइन हम ऐसे दिख रहा है उससे हमने यह तीन चेंग बना रख किया है और हम यह पहले की तरह यहां पे चोट़एंगे अंदर आ जाएंगे और जासी दिजाइन हम पहले बना रहे है तीन चेंग के साथ यह सी बना देंगे एक बार, दोरा, दिरा, चार बार इसे हमने बन कर दिया तीन चेंग फिर से इसी तरह के से चार बार एक, दो, तीन, और चार तीन चेंगे यह जो हमारा नीचे से है यह इसके अंदर हम इसको जोड़ देंगे पहली वाली जानीवी से और हमने एक डबल क्रोशिय ऐसे तीन चेंग फिर से हम इसी में से एक पार और डबल क्रोशिय बनेंगे और यह हमारा एक वी बन गया इसके उपर हम चार चेंग बनाएंगे दो, तीन, चार और जो यह वाली जानी यह लास्ट वाली इसके अंदर से एक डबल क्रोशिय बनाएंगे तीन चेंग और वापिस दोबारा डबल क्रोशिय फिर से तीन चेंग और जो यह हमारा बीच में डिजाइन चल रहा है जिसमें हम पहले की तरह बनाएंगे इस इसी तरीके से हमें यह पूरा रहू कंप्रीट करते हैं पूरा होने के बाद हमारे डिजाइन ऐसा दिख रहा है और अब हम इसको तीन चेंग के साथ वापिस दर जोड़ देंगे और बीच में आ जाएगे एक, दो, तीन, पहले की तरह एक बार, दो बार, तीन डार, तब एक, चाह पार, एक, दो, तीन, फिर इसी में से जैसे हमारा नीचे डिजाइन आ रहा है वैसे बनाएंगे, दो बार, तीन बार, और ये, चार बार, तीन चेंग, और ये जो हमारा भी बना है, ये पहला दबल क्रोशिया, इसमें से हम यहां से, डबल क्रोशिया बनेंगे, एक बार, अब ये जो भी है, इसमें से हम आठ बार बनाएंगे, डबल क्रोशिया, एक बार, दो, तेन, चार, पाच, छे, साथ, और ये, आट, ये, एक डबल क्रोशिया हम, जो नीचे से आ रहा है हमारा, इसके उपर बनेंगे, ये हमारा ऐसे बन जाएंगे, दूसरी बले इसमें, ये जो हमारी चेन है, इसके अंदर आ जाएंगे, और एक डबल क्रोशिया बनेंगे, ऐसे, अब इसमें हम आठ बार फिट से बुनेंगे डबल क्रोशिया एक बार दो ती चार पाच छे साथ और ये आठ और जो एक है ये वड़ी जाली इसमें से हम ये बुनेगे टी जेन और हम इतने इस डिजाइन में ऐसे शिफ्ट हो जाएंगे ये ये इस तरीके से हमारा डिजाइन दिखाई देगा और इसी तरीके से हमें ये पूरा राउंड यहां तक सारा ये राउंड पूरा होने के बाद हमारा डिजाइनर ऐसे दिखाई रहा है और इसमें हम तीन चेन गनाएंगे एक दो तीन और अपने ये पहले की डिजाइन में आजाएंगे तीन चेन पहले की तरा एक बार दो बार तीन गाँ और ये चार तीन चेन पूर से एक बार दो बार तीन गाँ और ये चार ऐसे तीन चेन ये जो हमारे नीचे से आ रहा है इसके उपर हम दबल क्रोशिया बनाएंगे एक ऐसे तीन चेन एक दो तीन चेन फिर से इसी के अंदर से एक बार और ऐसे हम वी बना लेंगे एक जैसे हमने नीचे बनाए था ऐसे हम यहाँ पर बनाएंगे छे चेन बनाएंगे एक दो तीन चाल पाच छे अब यह जो हमारा बीच में क्या पा रहा है यह वाला इसके अंदर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे और तीन चेन फिर से इसी के अंदर से एक बार और बनाएंगे डबल क्रोशिया ऐसे यह वाला फिर से छे चेन एक दो तीन चाल पाच और यह छे यह जो हमारा आखरी बाला डबल क्रोशिया है इसके उपर से हम इसे एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन चेन बनाएंगे और फिर से इसी में से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे एक बार तीन चेन और हम अपने पहले वाले डिजाइन पर आ जाएंगे ऐसे यह लाइन हमारे इस तरीके से बनें एक भी दो और यह तीन पीचे एक फिर यह दो फिर यह तीन इसी तरीके से आपको यह पूरा राउंड यहां तक कम्प्लीट कर देंगे यह राउंड पूरा होने के बाद हमारा डिजाइन आप ऐसे दिख रहा है अब हम तीन चेन के साथ इसको पहले की तरह यहां पर जोड देंगे बीच में आ जाएंगे और अब मैं इस डिजाइन को यहीं पे समात करती हो आप इसे जितना भी चाहें अपने हिसाब से बड़ा बना सकते हैं